और हांगकांग वुमेन के बीच में दोस्तों जो मैच खेला जाने वाला है एसएससी वुमेन्स अमेजिंग कप का चौथा मैच ये रहने वाला है। इसके पहले ऑलरेडी दो मैच कल के दिन खेले जा चुके हैं और एक मैच दोस्तों पाकिस्तान का अभी जो चल रहा है। इस वीडियो में दोस्तों अपन बात करेंगे कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे दोनों टीम की तरफ से। साथ ही साथ आपको एक चीज़ पहले ही बता दूं कि इंडिया की टीम काफ़ी स्ट्रांग रहने वाली है हांगकांग की टीम के कंपैरिजन में। हांगकांग टीम के वास्ते दोस्तों एडवांटेज ये रहेगा कि इनके होम ग्राउंड में मैच खेला जा रहा है, तो थोड़ा सा इनको एडवांटेज मिल सकता है। वेन्यू के बारे में अगर अपन बात करें तो ऑलरेडी इस वेन्यू पर दोस्तों दो मैचेस खेले जा चुके हैं और एक जो पाकिस्तान वुमेन का मैच है वो चल रहा है अभी। इस वेन्यू की अगर अपन बात करें तो दोस्तों दो मैच जो हुए इसमें टोटल 26 विकेट गिरे, 9 विकेट पेसर्स ने, 17 विकेट स्पिनर ने गिराए हैं और जो औसत स्कोर निकला है चारों इनिंग का दोस्तों वो सत्तानवे रन का रहा है। स्पिनर को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है, सो ध्यान रखना spinner will be the key in this match. और हांगकांग टीम के पास दोस्तों ज़्यादा स्पिनर नहीं है, इनके पास दो या तीन ही ऑप्शन है जो कि स्पिन बॉलिंग करते हैं, लेकिन इंडिया टीम के पास काफ़ी सारे स्पिन बॉलिंग के ऑप्शन रहेंगे, सो ये एक और प्लस पॉइंट रहेगा इंडिया टीम के पास इस मैच को विन करने का। वेन्यू के बारे में और डिटेल में बात करें दोस्तों तो 10 मैच पिछले जो खेले गए उसमें पहले बैटिंग करते हुए चेस करते हुए दोनों में पाँच पाँच मैच विन करे गए। इसके अलावा सबसे रिसेंट जो मैच खेला गया दोस्तों इस वेन्यू पे वो खेला गया था बांग्लादेश और मलेशिया वुमेन के बीच में, जिसमें बांग्लादेश वुमेन ने ईजिली हरा दिया था मलेशिया वुमेन को। इसमें आप क्लियरली देख सकते हो कि स्पिनरों को नौ विकेट मिले थे और पेसर्स को तीन ही विकेट मिले थे। सो स्पिनर काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं इस वेन्यू पर दोस्तों। इसके अलावा इस सीरीज़ का जो पहला मुकाबला खेला गया था वो खेला गया था दोस्तों यूएई और श्रीलंका ए वुमेन के बीच में। इसमें भी आप एक चीज़ देखोगे कि यहाँ पर स्पिनरों को थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज मिला था पेसर्स के कंपैरिजन में। हालांकि दोस्तों ये जो वेन्यू रहती है पेसर्स के लिए इतनी बुरी नहीं है, क्योंकि जो मेंस के मैचेस होते हैं इस वेन्यू पे उसमें पेसर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और पेसर्स को ही ज़्यादा विकेट मिलते हैं। बट जनरली वुमेंस के मैचेस में स्पिनर अच्छे पिक रहते हैं और ऐसी वेन्यू पे स्पिनरों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलता है। इसके पहले दोस्तों अगर आप देखोगे तो ये जो मेन्स के मैचेस हैं इसमें स्पिनरों की कंपेरिजन में पेसर्स ने ज़्यादा विकेट निकाले थे, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, पेसर्स के लिए इतना बुरा विकेट नहीं है, लेकिन जनरली स्पिनरों को ज़्यादा मदद मिलती है वुमेंस के मैचेस में। इंडिया ए की प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं। इनकी तरफ से श्वेता सहरावत मोस्ट प्रोबेबली ओपन करने आएंगी सौम्या तिवारी के साथ। बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा सफल हो सकता है, लेकिन मैंने अपने हिसाब से जो मुझे बेस्ट लगा बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से प्लेइंग इलेवन जमाने की कोशिश करी है दोस्तों। मुस्कान मलिक आएंगी, काफ़ी अच्छे प्लेयर और रिसेंट फॉर्म बहुत ही तगड़ा चल रहा है। पिछले दस मैचों में चार शतक लगा चुकी हैं, ध्यान रखना चार शतक लगाई है इन्होंने, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। और क्या इनके स्टेट्स है वो अपन नीचे डिस्कस करेंगे, कौन कौन से स्मॉल लीग के इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ग्रैंड लीग के इंपॉर्टेंट प्लेयर है, वो भी आपको इस वीडियो में पता पड़ने वाला है दोस्तों। त्रिशा गोधानी आएंगे जिनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई है, लेकिन मेरे हिसाब से ग्रैंड लीग में आप इन पर रिस्क ले सकते हो। स्मॉल लीग में भी चाहो तो इनको ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि इनके ऊपर जो तीन बैट्समैन बैटिंग करेंगे ये अच्छे प्लेयर है और ये टिक के खेलने वाले प्लेयर है, सो इनको हो सकता है कि बैटिंग का इतना मौका ना मिले। कनिका हो जाए दोस्तों वुमेंस का आईपीएल जो मैच हुआ था उसमें आपने देखा ही होगा किस तरीके से इनकी परफॉर्मेंस रही थी। इसके अलावा मन्नत कश्यप या फिर अनुषा में से कोई एक प्लेयर खेलेगा खेलेगी।
बरेडी अनुषा ने भी दोस्तों रिसेंटली काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, सो मोस्टली यही आपको खेलती दिखेंगी। इनका पर्सनल सिलेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा हाई है ऑलराउंडर सेक्शन में। श्रेयांशी पाटिल का अपनी परफॉर्मेंस देखी होगी, वुमेन्स का जो आईपीएल मैच होगा उसमें स्पिन बॉलिंग करी थी और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस इनकी रही थी। ये दो विकेट कीपर में से कोई एक प्लेयर खेलने वाली है जिसमें से हाई चांस है मेडीवाला के दोस्तों। पार्सवी चोपड़ा को आपने परफॉर्मेंस रिसेंटली देखा होगा आईपीएल में करते हुए। इसके अलावा ये दो प्लेयर नहीं है और ये दोनों के दोनों दोस्तों पेसर्स रहने वाली है, सो इनको इस वेन्यू पर इतना एडवांटेज शायद ना मिल पाए। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना ओपन में बॉलिंग करते हो आपको ये दोनों दिख सकती हैं और डेथ में दोस्तों वुमेन्स के मैचेस में जनरली स्पिन बॉलिंग भी करवाई जाती है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। इनके ओवर्स भी डिवाइड हो सकते हैं, हो सकता है इनके फुल ओवर ऑफ बॉलिंग भी ना मिल पाए। प्लेयरों को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो दोनों पेसरों को, लेकिन स्पिनर इंपॉर्टेंट रहेंगे, सो स्पिनरों को आप ग्रैंड लीग में इस कैप्टन के रूप में भी प्रीफर कर सकते हो और स्मॉल लीग में भी लेके चल सकते हो। जो पार्ट रहता है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, इसको मिस मत करा करो। इसमें अपन पता करते हैं कि कौन कौन से प्लेयर सेफ रहते हैं, कॉमन पिक रहते हैं और स्मॉल लीग में अपन लेके चल सकते हैं। तो दोस्तों ये ऐसे प्लेयर है जिनका पर्सनल सेक्शन काफ़ी हाई है, बहुत सारे लोग इनके साथ गए हुए हैं। अब इसमें मैं आपको कुछ ऐसे प्लेयर बता देता हूँ जिन पर आज आप रिस्क ले सकते हो। एक तो दोस्तों एम आर डी वाला, ठीक है, इनको आप ड्रॉप कर सकते हो अगर आप ऐसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हो जहाँ पर आप किसी एक टीम के मैक्सिमम सात प्लेयर ले सकते हो, तो यहाँ पर आप इन पर रिस्क लेके चल सकते हो। बासठ परसेंट लोगों ने इनको ले रखा है टीम में। इसके अलावा दोस्तों टी गोडानी, इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे रह सकता है, सो इनको भी आप ड्रॉप कर सकते हो। पिचासी परसेंट लोगों ने लिया है। इनके कंपैरिजन में दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे ऐसे प्लेयर हैं जिनका परसेंट बहुत कम है, लेकिन grand league point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। मुस्कान मलिक मोस्टली ओपन करते हुए दिखेंगी या फिर वन डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगी, तो इनको आप बिल्कुल ले सकते हो। इनका फॉर्म ज़बरदस्त चल रहा है, क्या फॉर्म है नीचे अपन देखने वाले हैं। श्रेयांशी सॉरी श्रेयांशी पटेल काफ़ी अच्छी पिक है और ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर ट्राई करिएगा। एम कश्यप अगर खेलती हैं तो ग्रैंड लीग में ये भी अच्छी कैप्टन ऑप्शन रहेंगी और बी अनुषा को भी आप कैप्टन ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग की टीमों में दोस्तों। यहाँ से श्वेता तिवारी केवल सात परसेंट लोगों ने लिया है, लेकिन ओपन करने आएंगी और काफ़ी अच्छी प्लेयर है दोस्तों, टिक के खेलने वाली बैट्सवुमेन है। तो ये ग्रैंड लीग में मेरी नंबर वन पिक रहने वाली है, इनको आपको जरूर ट्राई करना है। श्वेता सेहरावत सत्रह परसेंट लोगों ने ही लिया है, लेकिन ये ओपन करते दिखेंगे, तो ये दोनों के दोनों ओपनर इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों कनिका आहूजा है, ग्रैंड लीग में बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी, कुछ ओवर की गेंदबाजी कर सकती हैं और साथ ही साथ बैटिंग आने पे अच्छे खासी हिटिंग करती हैं, तो रन भी अच्छे से बना सकती हैं ये। इसके अलावा दोस्तों ये प्लेयर है, ये थोड़े से एवरेज टाइप के रहेंगी दोनों की दोनों। बाकी पार्सवी चोपड़ा को आपको जरूर ट्राई करना है और ग्रैंड लीग में कैप्टन के रूप में काफ़ी अच्छी पिक है, स्पिन बॉलिंग करती है और विकेट टेकर बॉलर है ये। स्क्वाड डिटेल देख लेते हैं, यहाँ पर आपको और क्लियर हो जाएगा कि प्लेयरों का रिसेंटली फॉर्म क्या चल रहा है। तो श्वेता सेहरावत इतना अच्छे फॉर्म में नहीं है, लेकिन प्लेयर अच्छी है और ओपन करेंगे कमजोर टीम के अगेंस्ट तो बड़ा स्कोर भी कर सकती है। सौम्या तिवारी है, रिसेंटली अच्छा करके आ रही है और अच्छा टिक के खेलने वाली बैट्समैन है। मुस्कान मलिक दोस्तों इनके बारे में बता रहा था, इनकी फॉर्म देखो क्या चल रहा है, एक सौ छः, एक सौ तेरह, एक सौ पाँच और एक सौ चौदह रन बनाए हैं। तो पिछले दस मैचों में चार शतक ऑलरेडी लगा चुकी हैं, काफ़ी अच्छी पिक रहेंगी। स्पेशली आपको ध्यान रखना है अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करती है तो इनके पास अच्छा मौका रहेगा कि ये बड़ा टारगेट सेट कर सकती है, उस कंडीशन में कैप्टन के लिए भी तगड़ी ऑप्शन ये रहेंगे दोस्तों। त्रिशा गोडानी के रिकॉर्ड देख लो, थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर नीचे, इस कारण से मैं इनको ज़्यादा प्रीफर नहीं कर रहा हूँ। कनिका आहूजा बॉलिंग अगर करेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, अगर केवल बैटिंग करते हुए दिखेंगी तो इतने पॉइंट आपको शायद ना दिला पाए, बट बॉलिंग में कुछ ओवर ये डाल सकती है, हाई चांसेस रहेंगे इनके दोस्तों। Shreyanshi Patil right arm off break bowler है, रिसेंटली फॉर्म अच्छा चल रहा है और कैप्टन के लिए बेहतरीन ऑप्शन रहने वाली है। विकेट कीपर दोस्तों आप चाहो तो किसी के साथ भी जा सकते हो, इतने कोई खास नहीं है और बैटिंग ऑर्डर नीचे ही रहने वाला है इनका। मन्नत कश्यप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, पार सभी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में इंपॉर्टेंट रहेंगी, मस्ट पिक रहेंगी। इसके अलावा दोस्तों ये प्लेयर्स दोनों के दोनों पेसर हैं, सो इनको मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा, हालांकि रिसेंटली अच्छा करके आ रही है दोस्तों यशस्वी, तो इनको आप लेना चाहो तो बिल्कुल ले सकते हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में, बट इस वेन्यू के हिसाब से ठीक प्लेयर ये रहने वाली है। इसके अलावा युमा चेत्री है जो कि विकेट कीपिंग में अगर खेलें तो आप बिल्कुल ट्राई करिएगा इनको, और डिफरेंशियल पिक भी रहने वाली है। हालांकि बैटिंग ऑर्डर इनका कंफर्म नहीं बता सकता कि किस बैटिंग ऑर्डर पे बैटिंग करने आएंगी। अनुषा है और इनके रिकॉर्ड देख लो, अनुषा अगर खेलती है तो रिसेंटली फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है, कैप्टन जरूर ट्राई कर लेना एक आध ग्रैंड लीग की टीमों में। और पर्सनल सिलेक्शन इनका ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो कुछ जीएल टीम में इनको ड्रॉप करने की रिस्क भी लीजिएगा। हांगकांग टीम की तरफ से प्रीव्यू देख लो दोस्तों, मारिको हिल इनकी बेहतरीन ऑलराउंडर है, ओपन करते देखिए नताशा माइल्स के साथ। सहनी शहजाद आएंगे, कैरी चेन इनकी बहुत ही तगड़ी ऑलराउंडर है, मरियाना लेम्पोगे जो कि कुछ ओवर की गेंदबाजी कर सकती हैं और बैटिंग में भी कंट्रीब्यूट कर सकती हैं दोस्तों। एलिसा हबर्ड है, इसके अलावा ये प्लेयर है मारियन भी, भी इनकी बेहतरीन बॉलर है और अच्छे खासे विकेट लेके जाती है दोस्तों। रुचिता वेंकटेश और बेटी चेन, ये दोनों के दोनों स्पिन बॉलिंग ऑप्शन रहेंगे इनकी तरफ से। इसके अलावा बाकी सारे के सारे पेसर्स आपको देखने को मिलेंगे और इकरा सहर भी अच्छी बॉलर है दोस्तों। इनकी तरफ से अगर आप देखोगे सेफ प्लेयर जो कि मैक्सिमम लोगों ने लिया है, कॉमन प्लेयर भी बोल सकते हो और स्मॉल लीग वाले प्लेयर दोस्तों। तो यहाँ पर आप देखोगे विकेट कीपिंग में सबने इन लोगों को इनको साथ गए, आप चाहो तो इनको ले सकते हो या फिर सामने वाली टीम के विकेट कीपर भी ले सकते हो। सभी का बैटिंग ऑर्डर नीचे है, सो सभी लगभग एक जैसे ही पॉइंट आपको दिलाने वाली हैं। नताशा माइल्स अट्ठी अस्सी परसेंट लोगों ने लिया है, बिल्कुल लेके चल सकते हो, अच्छी प्लेयर है। कैरी चेन इक्यानवे परसेंट प्लेयर ने लिया है और काफ़ी तगड़ी प्लेयर है दोस्तों, ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों में कंट्रीब्यूट करेंगे। मारी कोहिल मस्टेब रहेंगी, बैटी चेन भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। मारियन भी, भी यहाँ से अच्छी बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है। सहनी शहजाद को आप इजीली ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि केवल बैटिंग से पॉइंट दिलाएंगे। एम लेम्पो केवल तीन परसेंट लोगों ने लिया है और ये आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगी, बैटिंग सेक्शन में दे रखा है, तो इनको ग्रैंड लीग में ज़रूर आपको ट्राई करना है। इकरा सहर और आर वेंकटेश, इन दोनों को ज़रूर ट्राई करना है, ये अच्छी प्लेयर है, विकेट लेके जाती हैं, तो ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो ज़रूर इनको ट्राई कर लेना। बहुत ही कम सिलेक्शन है इनका, ग्रैंड लीग में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है ये। यहाँ से देखोगे मारिको हिल की परफॉर्मेंस देख लो, अच्छी और इंटरनेशनल प्लेयर है दोस्तों। नताशा माइल्स ने भी अच्छे परफॉर्मेंस दे रखी है, रिसेंटली दो पचास मार चुकी हैं पिछले दस मैचों में। सहनी शहजाद इजीली ड्रॉप कर सकते हो, कैरी चेन है, अच्छी प्लेयर है, विकेट टेकर बॉलर है और स्पिनर है, इस वेन्यू पे इनको मदद मिलेगी। मारियन लेम्पो के दोस्तों रिसेंटली बॉलिंग ज़्यादा नहीं करी है, बट बॉलिंग कर सकती हैं कुछ ओवर की। इसके अलावा दोस्तों बाकी प्लेयरों के स्टेट्स कुछ इस तरीके से है। मारियन भी, भी अच्छी बॉलर है, पेसर है, इनका रिसेंटली फॉर्म भी अच्छा चल रहा है, बिल्कुल लेके चल सकते हो। Ruchita Venkatesh left right arm off break bowling करती है, विकेट लेके जा सकती है इसमें इसमें केवल तीन परसेंट लोगों ने लिया है, ग्रैंड लीग में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी। और बेटी चेन भी दोस्तों काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, सो इनको जरूर ट्राई करना है। और ग्रैंड लीग खेल रहा हो तो कैप्टन जरूर बना के चलना है बेटी चेन को, तो ध्यान रखना जो जो प्लेयर आपको बताएं इंपॉर्टेंट है, इनको ग्रैंड लीग में आपको सही से यूज़ करना है, तब जाके आप इसमें ईजिली ग्रैंड लीग विन कर सकते हो।
तो आगे बढ़ने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट ऐप बता दूं, कुबेरा ऐप। ये बहुत ही तगड़ी ऐप है, इसमें स्मॉल लीग में काफ़ी कम एंट्री फी रहती है। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पर कुछ अलग करना चाहते हो तो डियो मोड खेल सकते हो। डियो मोड एक ऐसा मोड है जिसमें पांच प्लेयर आपको दिए हैं, इनमें से केवल आपको एक प्लेयर लेना है और बचे हुए प्लेयर में से एक प्लेयर आपको ओपोनेंट रहेगा। इसमें ट्रिक ये रहती है दोस्तों, पांच प्लेयर दिए हैं, इनमें सबसे बेस्ट जो प्लेयर है उसको आप अपनी टीम में पहले से ले लो ताकि आपका जो ओपोनेंट रहे वो आ, उस प्लेयर को ना ले पाए और बचे हुए चार में से पिक करे। तो इसमें विनिंग चांसेस आपके बहुत ज़्यादा हाई हो जाएंगे और आप इसमें ईजिली विन कर सकते हो। यहाँ पर देखोगे नीचे वाले सेट में क्लियरली एक, एक ही ऑप्शन मुझे अच्छी दिख रही है, वो है दोस्तों बैटी चेन, और यहाँ से आप चाहो तो एम कश्यप को भी ट्राई कर सकते हो। तो ये दो प्लेयर मुझे अच्छी पिक दिख रही है जिनमें से आप प्रीफर कर सकते हो। और इसके अलावा यहाँ पर मारिको हिल है और श्रेयांशी पाटिल है, ये दोनों अच्छी प्लेयर है। इसके अलावा ये दोनों भी अच्छी है, लेकिन थोड़ा सा ऊपर वाला कन्फ्यूजन वाला है। सो नीचे वाले सेट में मैं आपको प्रीफर करूँगा, यहाँ पर ज़्यादा चॉइस नहीं है। तो यहाँ पर जो बेस्ट आपको लगे इन दो में से किसी एक के साथ ज्वाइन करो और काफ़ी अच्छा इसमें विनिंग कर सकते हो। इस ऐप की लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। अगर आपने ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं करा हो तो मिस मत करो, एक बार ज़रूर ट्राई करो इस ऐप को, काफ़ी अच्छी ऐप है और इसमें लीडर बोर्ड भी टाइम टू टाइम आता रहता है। ऐप का नाम कुबेरा है, डाउनलोड ज़रूर कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए फटाफट अपन अपनी टीम देख लेते हैं, स्मॉल लीग की क्या टीम क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको मैं टीम बताऊंगा उस तरीके से ताकि दोस्तों आप अदर प्लेटफॉर्म पे भी टीम लगा सको, यानी कि पुराने फॉर्मेट के अकॉर्डिंगली अपन स्मॉल लीग की टीम देखने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन को अपन छोड़ देते हैं, यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनको ले लेते हैं। तो इंडिया टीम स्ट्रॉन्ग है, इंडिया की तरफ से ज़्यादा प्लेयर लेना अपने लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एम मलिक को लिया जो कि मोस्टली वन डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगी, सौम्या तिवारी और सहरावत जो कि ओपन करते हुए दिखेंगी। तो यहाँ पर मैंने इन प्लेयरों को लिया है, आप यहाँ पर चाहो तो नताशा माइल्स को भी ले सकते हो, अच्छी प्लेयर है। बट दोस्तों यही है कि बैटिंग आ, सामने वाली टीम की इतनी अच्छी नहीं है, सो विकेट अपना जल्दी गंवा सकती है। इसके अलावा टी गोडानी अस्सी परसेंट चौरासी परसेंट लोगों ने लिया है, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे हो सकता है, इस कारण से मैं इनको अपनी टीम में प्रीफर नहीं कर रहा हूँ। टॉप ऑर्डर के तीन बैट्समैन इनको रखा है जो कि इंडिया की तरफ से हैं। ऑलराउंडर में केरी चेन मस्ट है, मेरी को चेन मेरी को हिल मस्ट है, श्रेयांशी पाटिल मस्ट है दोस्तों। तो यहाँ पर फिलहाल मैंने तीन को रखा है और बी अनुषा को भी आप ले सकते हो सेफ जाने के लिए। बॉलिंग सेक्शन में देखोगे एम कश्यप के साथ जाऊँगा यहाँ पर दोस्तों मैं। इसके अलावा यहाँ पर पार्सवी चोपड़ा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है, तो इनको मैं अपनी टीम में लूँगा। और यहाँ से मारियन बीबी मेरी टीम में रहने वाली है दोस्तों। तो बॉलिंग सेक्शन में अपने सेफ पिक रख लिए, या फिर आप चाहो तो मारियन बीबी की जगह पे बेटी चेन को ट्राई कर सकते हो। बेटी चेन का रिसेंटली फॉर्म भी काफ़ी अच्छा चल रहा है और इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और बॉलिंग स्पिन करती है, इस वेन्यू पर ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है। इसके अलावा दोस्तों अपने पास अब एकमात्र चॉइस बच रही है वो है ये, तो इनके साथ में जाऊंगा। अभी स्मॉल लीग की टीम देख लो, सेवन फोर का कॉम्बिनेशन है, इंडिया की फेवरेट टीम बनाई है। कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में अगर बताऊं दोस्तों श्रेयांशी पाटिल अच्छी ऑप्शन है। यहाँ पर बेटी सॉरी यहाँ पर पार्सवी चोपड़ा को आप कैप्टन के रूप में ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों हांगकांग की तरफ से अगर बनाना चाहो तो कैरी चेन है, मैरी को हिल है और यहाँ पर बेटी चेन भी एक डिफरेंशियल पिक रहने वाली है कैप्टनसी के लिए। तो यहाँ से आप इन प्लेयरों को ट्राई कर सकते हो। बैट्समैनों को ज़्यादा मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ, बट अगर आप चाहो ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो ये तीनों अच्छे ऑप्शन है कैप्टन के लिए, आप इन तीनों में से किसी को भी ट्राई कर सकते हो। फिलहाल स्मॉल लीग की बात करें तो श्रेयांशी पाटिल और यहाँ पर पार्सवी चोपड़ा को अपनी टीम में कैप बाइस के प्रीफर कर रहा हूँ दोस्तों। तो मेरी टीम कॉम्बिनेशन फिलहाल ये दिख रहा है, लेकिन फाइनल नहीं है। फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के लिए आपको टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना पड़ेगा। साथ ही साथ मेरी अगर तीन तीन आपको ग्रैंड लीग की टीम चाहिए तो उसके लिए भी आपको टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना पड़ेगा दोस्तों। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, देरी मत करो, फटाक से ज्वाइन कर लो टेलीग्राम चैनल को। और इसी तरीके की वीडियो के लिए दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर फॉलो कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर दोस्तों आपको डोमेस्टिक मैचेस के वीडियो मिलेंगे जो कि आपको कोई भी नहीं देता है। तो ज़रूर फॉलो कर लेना यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना ताकि वीडियो अपलोड हो जाए तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाया करे।